एक तरफ जहां भ्रष्टाचार को लेकर सीएम yogi adityanath द्वारा जीरो टॉलरेंस की नीति अपनाई जा रही है, तो वहीं जनता तक सुविधाएं पहुंचाने वाले कुछ अधिकारी भ्रष्ट कार्यों से इन कोशिशों को पलीता लगाते नजर आ रहे हैं। ताजा मामला Chandauli जिले से सामने आया है, जहां पुलिया निर्माण में ठेकेदार द्वारा घटिया सामग्री का इस्तेमाल हो रहा है। इतना ही नहीं, ग्रामीणों की शिकायत के बाद भी निर्माण पर रोक नहीं लगी है और घटिया सामग्री के साथ काम धड़ल्ले से चल रहा है। पूरा मामला जिले के सदर ब्लॉक के नरसिंहपुर खुर्द गांव का है, जहां का दौरा खुद सीएम योगी कर चुके हैं। ग्रामीणों का आरोप है कि पुलिया बनाने के लिए उपयोग किए जा रहे ईंट बिल्कुल निम्न दर्जे के हैं, मसाला भी ठीक नहीं है। इस पुलिया से 10 गांवों की जल निकासी होती है। यहां से कई भारी वाहन गुजरते हैं। कई बार ठेकेदार से घटिया सामग्री को लेकर शिकायत की गई, लेकिन इसके बाद भी ठेकेदार निर्माण कार्य जारी रख रहा है।
असल में ये बंदी विभाग से निर्माण का कार्य हो रहा है, एक पुलिया का निर्माण हो रहा है। लगभग ये बीसों दिन से काम लगे हुए हैं और बहुत ही अव्यवस्थित तरीके से यहाँ काम हो रहा है। ईंट पत्थर की स्थिति आप देख रहे हैं, ईंट मतलब रद्दी क्वालिटी का ईंट अगर ये बन रहा है तो हमें लगता है 2 महीने भी नहीं चलेगा और फिर से ये गिर जाएगा, ढह जाएगा। और इस पुलिया से कम से कम दसों गाँव के पानी का निकासी होता है। इस तरह की स्थितियाँ हैं और इन्हीं गाँव के पानी की निकासी के लिए ही इस पुलिया का निर्माण किया जा रहा है, जबकि गांव वालों का इस पुलिया से कोई बहुत लाभ होने वाला नहीं है। पुलिया 20 दिन, 25 दिन, 1 महीने के अंदर इस पर तमाम भारी वाहन गुजरते हैं, ये फिर से बैठ जाएगी, धंस जाएगी और हम लोग या हमारे गांव के 10-20 गांव के जो लोग हैं फिर से उसी तरह से परेशान हो जाएंगे।
इस मामले में हमारे संवाददाता दिनेश यादव ने रियलिटी चेक किया और पुलिया निर्माण में हो रही अनियमितताओं के बारे में क्या बताया वो आपको दिखाते हैं।
मैं यहाँ पे सिंचाई विभाग संबंधित काम हो रहा है, जो लघु सिंचाई विभाग जिसको बोलते हैं। मैं आपको दिखाऊंगा यहाँ पे ये ईटा है, ये 3 नंबर का ईटा लग रहा है और ये इसको आप देख सकते हैं कि ये जो है कि बरसात के समय में जब रहेगा तो ये कितना ही खराब ईटा फट पड़ेगा है। मैं दिखाना चाहूँगा यहाँ पे। और बगल में हमारे सीमेंट मसाला का भी काम हो रहा है। देखिए ये मसाला लगभग लग रहा है मेरे ख्याल से कि ये 8 एक का होगा। तो इसे ये जुड़ैया हो रहा है, ये कितने दिन चलेगा? यहाँ इन भ्रष्ट ठेकेदारों की वजह से, ऐसे ही भ्रष्ट ठेकेदारों की वजह से जो है कि सरकार का पलीदा लग रहा है। बताइए ये कितने दिन चलेगा? ये ईटा, ये लगभग 3-4 नंबर का ईटा होगा। ये काम हो, इधर भी दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे ऐसे भ्रष्ट ठेकेदारों की वजह से सरकार की सारी योजनाओं का पलीदा लग रहा है। और ये लघु सिंचाई के तहत ये काम हो रहा है। और लगभग फोन करने के बाद भी कोई फोन नहीं उठा रहा है कि ठेकेदार को पता नहीं चल रहा है यहाँ पे। तो मैं मिस्त्री यहाँ पे काम कर रहे हैं। तो मैं यहाँ से मांग करता हूँ अपने चैनल के माध्यम से कि ऐसे उस कामों को रोक दिया जाए और इसमें बढ़िया ईंट का इस्तेमाल किया जाए। Chandauli से India-public-khabar के लिए दिनेश यादव।
तो देखा आपने कि किस तरह से पुलिया निर्माण में भ्रष्टाचार का खेल किया जा रहा है। सरकार लगातार अधिकारियों को निर्देश दे रही है कि भ्रष्टाचार करने वालों पर सख्त से सख्त कार्रवाई हो, लेकिन इसके बाद भी अभी तक अधिकारी आंख मूंद कर बैठे हैं। फिलहाल भ्रष्टाचार के इस खेल में शामिल होने वालों पर क्या कार्रवाई होती है या फिर घटिया सामग्री के साथ निर्माण कार्य जारी रहता है, ये तो देखने वाली बात होगी। India-public-khabar के लिए Chandauli से संवाददाता दिनेश यादव की रिपोर्ट। इस खबर के बारे में आपका क्या कहना है, कमेंट बॉक्स में अपनी राय लिखकर जरूर बताएं। देश और दुनिया की बाकी बड़ी और अहम खबरों के लिए सब्सक्राइब करें India-public-khabar के यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें।